बच्चों, आज हम वर्णों का उच्चारण जो हमने पिछली कक्षा में किया था उसी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए इसको जारी रखते हैं और वर्णों के उच्चारण का सही क्रम क्या है और उसको हम किस तरह से सही बोल सकते हैं, इसके बारे में आज बात करेंगे।
चाचा जी, मुझे आपसे एक प्रश्न करना है।
हाँ, बताइए।
पिछली बार आपने हमें बताया था कि मूर्धा और तालू होते हैं, इन दोनों में अंतर क्या होता है?
हमारे मुख के अंदर बोलने का एक क्रम है। कंठ सबसे पहले, जिसमें हम बोलते हैं कवर्ग का, ये सबसे पहले आता है। उसके बाद तालव्य या तालू, कंठ के बाद सीधा तालू। आपने मुख के अंदर एक देखा होगा, एक हिस्सा होता है तालू, जहां पर कुछ आ, ये नीचे की तरफ आ, कुछ लटकता हुआ सा हिस्सा होता है, वो तालू कहलाता है, जिसमें हम चा वर्ग, चा छा जा झा। उसके बाद आती है मूर्धा या मूर्धन्य। ठीक है, मूर्धा में शब्द आते हैं, जो वर्ण आते हैं उसमें टा वर्ग, जैसे टा, था, डा, धा, ये सब तालू के बाद है। और उसके बाद दंत, उसके बाद ओष्ठ। ठीक है, पिछली बार मैंने बताया था कि जो ध्वनियां बोली जाती हैं या जो ध्वनि हमारे मुख के अंदर से निकलती है, उसमें कवर्ग, चवर्ग, टवर्ग, पवर्ग, इस तरह के जो भी वर्ण हैं उन सबको हम किसी ना किसी स्थान से बोलते हैं। इसी क्रम में कंठोष्ठ, जिनका उच्चारण कंठ और होठों के द्वारा होता है, वे वर्ण कंठोष्ठ कहलाते हैं। कंठोष्ठ जैसे ओ, ओ में बोलिए ओ,
ओ।
कंठ से ध्वनि निकली और हमने होठों का सहारा भी लिया, तो इसको हम क्या कहेंगे? कंठोष्ठ। दूसरी प्रकार के हैं दंतोष्ठ, जिनका उच्चारण निचले होठों के साथ दांतों के मिलने से होता है, वे वर्ण दंतोष्ठ कहलाते हैं। जैसे व, नीचे का जो होठ है हमारा, इसको हम दांत से, ऊपर वाले दांत से जब लगता है व, इस तरह बोलेंगे व, तो ये जो वर्ण है ये दंतोष्ठ कहलाते हैं। हमने दांत का सहारा भी लिया और ओष्ठ का भी। ठीक है, एक और है इसी प्रकार से कंठ तालव्य, जिनका उच्चारण कंठ और तालु के द्वारा होता है वे वर्ण कंठ तालव्य कहलाते हैं। जैसे ए, ऐ।
ए आई
हाँ, कंठ तालव्य, हमारे अंदर से आवाज कंठ से सीधे निकली और तालु का सहारा लिया, ए,
आई ए
ए,
आय,
आई
ऐ,
आए।
दोनों का सहारा लगता है, कंठ का भी और तालु का भी, तो ये कंठ तालव्य। तो इस प्रकार ये जो शब्द वर्ण है, कंठ तालव्य, कंठोष्ठ, दंतोष्ठ, ये आप लोगों को याद रहेंगे। दंतोष्ठ में क्या है, एक उदाहरण आप बताइए।
द दांत, दांत और ओष्ठ का सहारा लेके बोला जाता है।
हम्म
जैसे व।
वाह, वाह कार्तिक, वाह बोल के बताइए आप हमको, वाह किस तरह बोलेंगे बताइए।
वाह वाह। एक तो देखिए हम लोग के अंदर से जो ध्वनि निकल रही है, हवा आ रही है, वो टकरा रही है, और उसके बाद ही हम लोग इस ध्वनि इस व्यंजन इस व्यंजन का आ, मतलब उच्चारण हो पा रहा है।
हाँ हाँ हाँ, ठीक,
इसमें हमारे ओष्ठ की सहायता का प्रयोग हो रहा है, दांतों से निकल रहा है और ओष्ठ की सहायता का प्रयोग हो रहा है।
दंत
बिल्कुल ठीक। कंठोष्ठ, शाश्वत आप बताइए, कंठोष्ठ जो वर्ण है उसको हम किस प्रकार से उच्चारण करेंगे?
जब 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 को जब हवा सीधे गले से बाहर आती है और होठों पे जाके लड़ती है और होठों का सहारा लेके जब हम उन शब्दों को बोलते हैं उन्हें कंठोष्ठ, उन वर्णों को कंठोष्ठ।
हाँ, हम्म उन वर्णों को हम जब बोलते हैं तो कंठोष्ठ कहे जाते हैं। जैसे ओ,
ओ, औ,
ओ, आओ।
औ, ओ, हमने ये होठ का सहारा भी लिया और अंदर से जो हमारी ध्वनि आई थी कंठ से, उसका सहारा भी है।
कंठ से आती हुई आवाज आई,
हमारे होठ मतलब मुड़ है।
हाँ, तो ये कंठोष्ठ, दंतोष्ठ, कंठ तालव्य, ठीक है।
उनका सहारा लिया जा रहा है।
दूसरे प्रकार के कुछ वर्ण हैं, जैसे अघोष, जिन वर्णों का उच्चारण करते समय स्वर तंत्रियों में श्वास वायु से कंपन नहीं होता उन्हें अघोष वर्ण कहते हैं। जैसे साधारण तरीके से अगर हम इसको कहें, हमने बोला का, हमने उच्चारण किया का, अघोष। बहुत साधारण सी चीज है, हमारे वायु निकलने में कोई बहुत ज्यादा कंपन या जोर लगाना नहीं पड़ा। वहीं हमने कहा का तेजी से, तो ये अलग हुआ, ये अघोष में नहीं आएगा क्योंकि हमें ज्यादा जोर लगाना पड़ा या हमारा अंदर से जो हमारी आवाज निकली है वो कंपन के द्वारा निकली तेज से।
कंपन के द्वारा
तो अघोष कौन से वर्ण हैं? जिन वर्णों का उच्चारण करते समय स्वर तंत्रियों में श्वास वायु से कंपन नहीं होता।
कंपन नहीं होता है,
ये आपने जब उस का का उच्चारण किया तो हम लोग का मतलब उससे आदेश लग रहा था, पहले आदेश नहीं लग रहा था, मतलब उसके अघोष के हिसाब से अब आदेश लगने लगा, पहले नहीं लग रहा था।
हाँ। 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 हाँ, ठीक कह रहे हो। आदेश नहीं बल्कि हम कहेंगे हमने किसी अपने स्वर तंत्र पर जोर डाला,
जोर डाला,
जो
इसमें कंपन पैदा होके वो
हाँ।
कंपन पैदा,
वर्ण निकला, मतलब शब्द निकला।
दूसरे दूसरे प्रकार के वर्ण हैं घोष। जिन वर्णों के उच्चारण में स्वर तंत्रियों में कंपन होता है उन्हें घोष वर्ण कहते हैं। जब हम अधिक जोर देंगे वहां पर घोष, अघोष हल्के से बोला धीरे से
का
का,
क, क, क,
जैसे क, और उसी शब्द को तो हम जब जोर दे के बोलेंगे तो घोष।
हाँ, लेकिन जब जोर देकर बोलेंगे वो घोष, या जिसको बोलने में हमें अधिक ऊर्जा का प्रयोग करना पड़ेगा वो वर्ण हमारे घोष वर्ण कहे जाएंगे।
का
आप लोगों को मालूम होगा कि कंठ या तालू के द्वारा जो वर्ण हमने उच्चारित किए उसमें हमारे स्वर भी हैं और व्यंजन भी हैं। आप इसको पुनः याद कर सकते हैं, जैसे आ, आ, अ। हमारी हिंदी वर्णमाला में अ का प्रयोग विदेशी
शब्द को
शब्दों के रूप में या विदेशी वर्णों के रूप में आ गया है। जैसे डॉक्टर, जब आप डॉक्टर लिखते हैं तो एक इस तरह का चिन्ह हम बनाते हैं, तो अ, उसके बाद का, खा, गा, घा, अंगा।
ऑफिस। ऑफिस। हम्म।
अर्थात अ का प्रयोग केवल अंग्रेजी शब्दों में ही किया जाता है।
हाँ, ये हमारी हिंदी वर्णमाला में ये अ इस तरह का नहीं है। ई, ई, चा, छा, जा, झा या शा, इस तरह से। आप इसको पुनः याद कर लें। मूर्धन्य मूर्धा में ऋ, टा, ठा, डा, ढा, णा, रा, श।
दंत में ता था दा धा ना, ला और सा।
स,
ओष्ठ में, ओष्ठ में हम जिन वर्णों का प्रयोग करते हैं उ, ऊ, पा, फा, बा,
प ब भ
भ, म,
भा, मा।
म
म,
कार्तिक, आप भा किस तरह बोलेंगे, आप उच्चारण करके बताइए।
भ।
हाँ, भा का उच्चारण सही तरीके से हम किस तरह करेंगे आप बताइए। जैसे मैं एक बार आपको बोलकर बता रहा हूं, भा बोलिए।
भ।
हाँ, शाश्वत आप बोलिए पा।
पा।
हाँ, आप बोलिए टा।
ट,
हाँ, तो इस तरह से सही उच्चारण करना हिंदी के लिए एक महत्वपूर्ण चीज है। अभी आपने जो ये पढ़ा है कंठ तालव्य, कंठोष्ठ, दंतोष्ठ, इसको पुनः देख लें। ए आई, कंठ तालव्य में, कंठोष्ठ में ओ औ,
ई ऐ औ
औ,
दंतोष्ठ में
व।
व,
व
वा, और स्वर यंत्र ह,
ह,
ह ह
हा या विसर्ग।
विसर्ग,
जैसे विसर्ग आप देखते होंगे, आप दुख लिखते हैं हिंदी में, दुख, अतः,
अतः। अतः।
प्रातः।
प्रातः।
प्रातः, तो अंत में दो बिंदी लगा देते हैं।
नि। नि स्वर।
हाँ, नि, निस्वार्थ।
नि।
तो इस तरह से ये विसर्ग लगती हैं, इनमें जो है स्वर यंत्र का प्रयोग होता है। तो बच्चों, इस प्रकार वर्णों के उच्चारण में मुख का स्थान क्या है ये भी आपको अच्छी तरह पता होगा।
हाँ।
हाँ,
अब आपको इसमें कोई कहीं पर कोई संदेह या कोई भ्रम की स्थिति तो नहीं है।
नहीं चाचा जी।
नहीं। नहीं चाचा जी।
नहीं नहीं जी।